नमस्कार आप देख रहे हैं दनिक साथी चलो जवानों आगे बढ़ो तोड़ो अब इस मोन को सत्ता तक पहुंचाना है किसान कमेरी कौम को कुछ इन ही पंक्तियों के साथ हर्याणा के डिप्टी सीएम दूस्य अन्चोटाला ने राजस्थान के सेखावटी की जमीन से 25-30 सीटों पर राजस्थान विधान सबा चुनाव लड़ने का एलान कर दिया पूर उप प्रधान मंत्री ताउ देविलाल की 110 वी जैनती के अवसर पर सिक्कर में आविजित रैली के दुरान हर्याणा की तर्च पर राजस्थान में भी डिप्टी सीएम ने युवा कार्ड खेल दिया एलान कर दिया गया वानर सेना राजस्थान विधान सबा का 24 ताला खोलने का काम करेगी कितना काम्याम होंगे ये तो आने वाला समही बताएगा लेकिन इतना जरूर है कि जिस तरह से भीड उम्डी उसको देखकर जेजेपी नेता गदगद जरूर नजराए क्योंकि जेजेपी जननायक जनता पार्टी ने ऐसा हर्याना में करके दिखाया है मैच कुछ समय के अंदर ही अपनी पहचान बनाते वे 10 सीड जीत कर सत्ता में भागिदारी पाई अब उसी तरज पर राजस्थान में भी एक बार फिर से पूरी ताकत के साथ जुनावी तैयारिया सुरू कर दी है आज सीकर की पावन धरापर इस एतियासिक संख्या में आपने पहुँच कर एक समाचार राजस्थान के परिवर्तन में देड़े का काम किया है कि राजस्थान विधानसभा का ताड़ा जेजेपी की चापी खोलने का काम करेगी मैं आज आपको बोलना चाहूंगा राजस्थान परिवर्तन चाहता है और उस परिवर्तन को कैसे हम आगे लेकर बढ़ेंगे उसको मजबूती के साथ संख्याबल के साथ विधान तबा तक कैसे पहुचेंगे ये आज से एक-एक कारे करता का काम है मैं तो ये बोलना चाहूँगा कि राजिस्तान में करेंगे कमाल देखना ये कमाल आप इसी साल देखना हर कारे करता में देखना डॉक्टर जे सिंग चोटाला को और उबीद्वार में चोधरी देविलाल देखना चोधरी देविलाल अमर रहे साथियो एक परिवर्तन हमें लाना है और उस परिवर्तन की नीवाज आम मजबूती से रखने का काम कर रहे हैं बहुत से साथि बदलाव की बात करते हैं मैं तो आपको बताना चाहूँगा राजिस्तान में गूंकर इस कॉंग्रेस सरकार ने किस तरह राजिस्तान को लूटा है पीटा है किस तरीके से युवा के भविश्य के साथ खिलवाड किया है आज उसके अंदर हमें बदलाव चाहिए और मैं यह आपको बताना चाहूँगा मैं कल राजिस्तान में गहलोच साब के करेवे परिवर्तनों की लिस्ट देख रहा था तो उस परिवर्तन में एक आया कि हजारों करोड रुपया गुलाबी रंग के इस तियारों में लगा दिया अकबार यह ओडिंग साइट भर दिये और लिखा वाथा मिशन दो जार तीस साथियो तीस तो गणा दूर है इस बार तो हम मिलकर तेईस में ही गेरने का काम करेंगे आज राजिस्तान में अपराज इतना है पूरे देश भर के अंदर पिछले दिनों हमने देखा कि किस तरीके से महिलाओ के साथ पर बत्ता राजिस्तान की धरापर देखड़े को मिली यहाँ युवा के नाम पर कैसे बाबू पैसा लूट रहे है एक स्कीम चलाए गई युवा स्कॉलर्शिप स्कीम उस स्कीम के अंदर 50 युवाओ को विदेश पढ़ने को बेजा गया और 50 युवाओ में 48 युवा किसी ना किसी अधिकारी के बच्चे थे साथियो आज माइनिंग माफिया राजिस्तान का इतना हावी है कि राजिस्तान के रेवेन्यू को तो लूटा जा रहा है बर इनका भै भी निकल गया आम जैन को भी गाड़ी से रोंदने का काम किया जाता है साथियो पेपर लीक की जब बात आती है राजिस्तान के अंदर तेरा महीनों में गहलोज सरकार ने सत्रा पेपर लीक करवाने का काम किया और उस पेपर को कैंसल नहीं किया अपने तुनिंदे चायवे लोगों को नौकरी पे बठाया और ये रिकोर्ड में आया कि एक सब डिविजन से 200 सब इस्पेक्टर लगे एक ब्लोक से 100 लगे और एक घर से तीन लगाने का काम किया इस तरह कब रश्टाचार अब राजिस्तान की जंता सेड़े का काम नहीं करेगी और साथियों इसलिए आप से आगरे करूँगा कि अब मुहीम बनाकर घर घर जाकर ज्याजा से ज्याजा साथियों तक चोधरी देविलाल की उस सोच को दुबारा पोचाने का काम करो मजबूती देड़े का काम करो कि राजिस्तान के परिवर्तन की नीव जन्नाएक जन्ता पार्टी के चापी उस ताड़ा विधान सहभा को खोल कर रखने का काम करें शेज्याजापी पार्टी चिन्दाबात शेज़बी पार्टी चिन्दाबात शाथियों मैं तो एक किसी साथी ने लिखकर चंदलाई ने भेजी वो आप तक पढ़ना चाहूंगा स्वर्गे चोधरी देविलाल जी के बारे में थी कि प्रधान मंत्री नहीं उन्हें ताव केलवाना पसंथा काजू पुस्ते पिस्ते नहीं उनको मतीरे खाना पसंथा ड्रोएंग रूम की राजनीती नहीं उन्हें चार पाई पे सोजाना पसंथा युवाओं को कारे करता नहीं नेता बनाना पसंथा जाती धरम गरीब अमीर का बेद मिटाना पसंथा उन्हें सरकार को गाउं तक लाना पसंथा राजिस्तान को भी वो इतना प्यार करते थे जितना उन्हे हर्याना पसंता चाध्री देविला लमर रहे साथियो मैं तो एक चीज कह सकता हूँ चार साल होने को होगे हर्याना परदेश की सरकार में आपकी पार्टी की इस्तेदारी को और यारी प्यारी इस्तेदारियों में पूछो तो पता चलेगा कैसे अर्याना में बदलाव आया आजी के देन पिछले साल दादरी की धरापर चोदरी देविलाल जी का हमने स्टैच्चू लगाया समान दिवस बनाया और एक घोषना डॉक्टर जे सिंग चोटाला जी ने करी थी और वो घोषना थी कि एक सो नोवे जनम दिवस पर पार्टी एक सो नो डिजिटल लाइबरेरी स्तापित करने का काम करेगी और आज मैं खुशी के साथ कह सकता हूँ कि हमने 123 डिजिटल लाइबरेरी हर्याना के अंदर और तीन राजिस्तान के अंदर स्तापित करने का काम किया है और राजस्तान के अंदर ये संकल्प हम लेकर गए थे और आज इस मन्द से आप सबसे भी आगरेक करूंगा कि ये संकल्प लेकर जाओ कि ग्रामी नांचल में सिख्षा को बढ़ावा देने के लिए अब राजस्तान के अंदर भी इस मुईम को आगे लेकर बढ़ेंगे कि जहां देवाले वहाँ पुस्तकाले जहां देवाले जहां देवाले साथियो और मैंने फर्क देखा है हमने नोखा कि पावन धरापर चौधरी देविलाल जी के नाम पर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और उस डिजिटल लाइबरेरी से पढ़ने वाले तीन बच्चे पिछे मास्टर लगे खरनाल वीर तेजा जी की पावन धरापर डिजिटल लाइबरेरी बनाई और खरनाल की पावन धरापर आज दो बच्चों को नोकरी के अफसर मिला और इस मुहीम को आप श्वास के साथ रखना जिस दिन राजिस्तान में सरकार में आपकी इस्सेदारी होगी उस दिन राजिस्तान के हर गावन पंचायत तक डिजिटल लाइबरेरी की मुहीम को मजबूती से हम ले जाने का काम करेंगे साथियो युवा बविशे इस देश का युवा परिवर्तन की डोर उस युवा को ससक्त बनाने के लिए हम एक मुहीम लेकर आगे बड़े थे कि रोजगार मेरा अधिकार उस रोजगार मेरा अधिकार में अरियाना इकलोता राज्य बना जिसने हर प्राइवेट सेक्टर की नोकरी हो चाहे कंपनी हो ट्रस्ट हो सोसाइटी हो पार्टनर्शिप कंपनी हो हर एक के अंदर 75% अरियाना के निवासियों के लिए हमने अरक्षन बनाने का नोकरियों में काम किया और ये विश्वास के साथ कह देता हूँ जिस दिन राजस्तान विधान सबा का ताड़ा खुलेगा राजस्तान की नोकरियों में भी राजस्तान के युवाओं का 75% अधिकार हम लाने का काम करेगा तुश्यान चटाला जिनाबद तुश्यान तुमागे बढ़ो साथियो हमने अर्याना में एक और परिवर्तर लाने का काम किया कि आज हमारे युवाओं को विदेश में नोकरियों के अफसर मिलते है मगर उस अफसर के लिए कोई भी कोई विभाग नहीं बनाया जाता सरकार बढ़ने के बाद अर्याना में हमने एक विभाग बनाया फोरण कॉर्परेशन डिपार्टमेंट और उसके माध्यम से जितने हमारे यहां दूतावास है उनसे संपर्क करकर युवाओं की स्किलिंग बढ़वाई और स्किलिंग बढ़वाकर उनको युवाओं को अमबैसीज के माध्यम से रोजगार के अच्छे अफसर विदेशों में मिले यह संपर्क बनाने का काम किया और मैं आज कहना चाहूंगा कि जिस दिन राजिस्तान की दानसवा में आपकी इस्सेदारी होगी फोरण कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंट राजिस्तान के युवाओं के लिए भी हम सरकार में बनाने का काम करेंगा साथियों मैलाओं के लिए शीला ब्यान जी आँ है इनकी टीम ने एक मुहीम चलाई कि हमने मैलाओं को पंचायती राज में इस्सेदारी देनी है अर्याडा परदेश में हमने कानूनी प्रदान करकर हर दूसरी कुर्षी चाये वो पंच हो, सरपंच हो, पुलोक समिती हो, जिला परिशद हो, जिला परमूख हो, बुलोक परमूख हो हर दूसरी कुर्षी मैला के लिए आरक्षित करने का काम किया राशन डिपो में जा पुरुष परदान देश हम बोलते हैं मैलाओं के पास 5% इस्सदारी भी नहीं थी राशन डिपो में कानून प्रदान करकर मैलाओं की इस्सदारी 33% सुनिश्चित करने का काम किया है और मैं वादा करता हूँ, राजिस्तान के अंदर भी जब मौका मिलेगा राशन डिपो में 33% महिलाओं का समान हम सुनिश्चित करने का काम करें साथियों, पिछले दिनों, जैपुर से नागौर जा रहा था तो बीच में मैंने देखा, फोजियों की बहुत अकैडमी थी और फोजियों को उन अकैडमी में अफसर बनने के लिए ट्रेन नहीं किया जाता आम गाओं का युवा ये चाहता है कि मैं सिपाई बरती हो जाओं B.S.F. में चला जाओं, C.R.P.F. में चला जाओं ज़्यादा अफसर मिले तो राजस्तान पुलीस में चला जाओं हम एक मुहीम अभी अर्याणा में लेकर आगे बढ़ रहे हैं और मैं राजस्तान के लिए भी कहना चाहूंगा ये अपने छोरों को सिपाई बरती करने जोगा मत छोटो अगर बनाना है तो उसको NDA में भेजने लाए एक अफसर बनाने का काम करो और उसके लिए जिस दिन ताड़ा विधानसवा का खुलेगा साथियों मैं आध कहके जाता हूँ राजस्तान में चार बड़ी ओफिसर ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट खोलने का काम करेंगे और इतने छोटे इंस्टिट्यूट ली यह मैं आ रहा था शिखावटी उनिवस्टी है इन उनिवस्टी ओ जितने बड़े-बड़े कि हमारा बच्चा दस वी के बाद उस अफसर की त्यारी में जुटे और बार वी करकर जब C.A.D. एक्जाम हो आर्मी का UPSC में वहाँ करनल, मेजर, जर्नल, बिर्गेडियर रिटायर हो ना कि नायब और सिपाई रिटायर हो साथियो इस परिवर्तन में आपका साथ चाहिए मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा राजस्तान में आदिवासी इलाका भी है केंदर सरकार को भी मैं जल्द पत्र लिखने वाड़ा हूँ माने परद्धान मंत्री जी से मिलकर भी उनसे आगरे करूँगा कि नौर्थीस्ट के भाईयों के लिए, बेहनों के लिए तो नौर्थीस्ट ट्राइबल बोर्ड बना दिया मार राजिस्तान और गुजरात के हमारे जो इट्राइबल इलाके के लोग है केंदर सरकार इस पे भी नीती बना कर इसका भी इस एरिये का उत्थान कराने के लिए यहाँ पर भी केंदर सरकार के सयोग से ट्राइबल बोर्ड राजिस्तान का बनाने का काम करें कि आदिवासी साथियों को उनका अधिकार मिल पाई साथियों आज एक चीज जरूर बोलना चाहूंगा हमने अर्याना में किसानों के लिए चार साल में अनेक कदम उठाए और ऐसे कदम है कि आज अर्याना का किसान जो है वो सक्सम भी है और वो मजबूत भी हुआ है आज अर्याना में 13 फसले MSP पे खरीदने का काम हमारी सरकार करती है 19 फसले ऐसी है सबजिया है, फल फ्रूट है जिनको हमारी सरकार भावंतर बरपाई योजना में किसान को जो नुकसान होता है वो पैसा दे कर उसकी बरपाई करने का काम करती है आज चोधरी देविलाल जी के जनम दिवस पर अर्याडा में जहाँ जीरी की खरीद शुरू ही वहाँ हमने सरकारी तोर पर बाजरे की खरीद शुरू करी और देखो राजिस्तान सरकार के काम की इस बरपाई राजस्तान में सुखा बड़ा तो गिर्दावरी भी आज तक नहीं कराई राजस्तान के अंदर आज तक बाजरे की सरकारी खरीद भी शुरू कराने का काम नहीं किया साथियो जब आपकी इस्सेदारी होगी तो हर्याडा की तरज पर राजस्तान की फसलों को भी हम MSP पर खरीदने का काम करेंगे किसानों का रखवारा दुशे चुटाला जिन्दाबाद साथियो एक चीज मैं बड़ी खुशी के साथ इस मन्द से आपको कह सकता हूँ हर्याडा में हमने ऐसा सिस्टम बनाया है किसान के लिए कि किसान अपनी फसल मंडी में बेच के आता है और मात्र दो दिन के अंदर उसका पज़रा पैसा आड़ती के पास नहीं डारेक्ट बैंक ट्रांसफर से किसान के खाते में बेजने का काम करते हैं अगर उसकी फसल खराब हो जाए तो उसकी फसल का मुआवजे के लिए पटवारी जी के पीछे गूमना नहीं पड़ता साथियों अर्याणा सरकार को मोबाइल के माध्यम से बेज सकता है कि मेरी फसल में शती आगी और शती पूर्ती के माध्यम से उसके खाते में वेरिफिकेशन के बाद तुरंत उसकी शती का पैसा बेजा जाता है और पैसा भी थोड़ा नहीं अर्याणा में कॉंग्रेस की सरकार दो रुपे पांच रुपे दस रुपे दिया करती थी आज हमारी सरकार पंदरा अजार रुपे प्रती एकड देने का काम करती है और मैं ये आज कहके जाता हूँ जिस दिन थारा राज होगा जिस दिन आप लोगों की इस्सेदारी होगी राजिस्तान के किसान को भी पंदरा अजार रुपे प्रती एकड के हिसाब से हम पैसा देने का काम करेंगे साथियो मेरा तो बिंती अगरे अपील आप से है कि गाउ का उत्थान बहुत जुरूरी है मैंने राजस्तान के नेक सहर अभी घुमे हमने देखा सरकार का में फोकस जो है वो है सहरों में बना दो गाउ को विक्सित करने की बात कोई नहीं करता अर्याना में देखके आओ आज हमारी पंचायतों को शहर की तरज़ पर हम विक्सित कर रहे है आज हमारे गली लानी तक हम सीमित नहीं है आज मांगाति एई लाइब्रेरी बनवा दो, कम्निटी सेंटर बनवा दो आज जो हमारे दसदस हजार की अबादी के गाउ थे शहर की तर्ज पर सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जा रहा है 50-50-60-60 करोड खर्च कर साथियों गाउ का उत्थान होगा तो देश का उत्थान होगा और इसके अंदर सबसे बड़ा योगदान होगा गाउ उत्थार के लिए राजस्तार उत्थार के लिए तो आज राजस्तान के कोणे कोणे से आए मेरे भुदुर्गों का होगा मैं तो आज आपको केड़ा चाहूंगा कि उस उत्थार के लिए हमें कमर कसनी पड़ेगी और आज विश्वास दिलाना पड़ेगा डॉक्टर एजे सिंग चोटाला जी को कि राजस्तान की जंता अब जेजेपी जेजेपी बोलेगी सत्ता का ताड़ा आपकी चाबी से खोलेगी साथियो हाज किसान कैसे विखसित हो अर्याना का इजराहिल से टाइब है इजराहिल के टेकनोलेजी से कैसे मरुस्तल इलाके में अर्याना के फ्रूट उगाया जाए सबजिया उगायी जाए डवाडी के मांगया आणा में और अभी नया आपके पडोस सिवाडी के अंदर हमने सेट अप किया है कभी रिष्टदारी में जाने का मौका मिले देख के आओ आज वहाँ पर सुखे इलाके में भी खजूर, जेतून कैसे हमारे किनू और छोटी-छोटी सबजिया ऐसे उगाई जाए इस पर लेटेस्ट टेक्नोलोजी किसान को हम देने का काम करते हैं और आज कहना चाहूंगा कि इस क्लस्टर सिस्टम को इस अतियाद्यूनिक टेक्नोलोजी को हम उसी तरज पर अर्याना में भी जल्दलाने का काम करेंगा किसानों का रखवाला तुष्य चुटाला जिन्दाबाद और एक चीज युवा साथियों के लिए और कहना चाहूंगा दिवेंदर खड़ा है डिसकस फैका करता था इसका एक साथी पीछे जुनुडू मिला एशियन गेम्स खेल के आया और सरकार में सब स्पेक्टर लगाव है उसको देखके मैंने पूछा सरकार पैसे कितने देती है तो कहता है कि राजस्तान सरकार तो मामूली सा रिवार्ड देती है तो मैं आज कहना चाहूंगा जैसे अरियाडा में हमने खिलाडियों का मान समान बढ़ाया और कोई छोटा नहीं सोना जीतने वाड़े को 6 करोड शिल्वर मेडलिस्ट को 4 करोड ब्रॉंज मेडलिस्ट को 2 करोड और रेस में कोई पर सेकिन थर्ड नाय चोथे नमबर पे भी आ जाए तो उसको 50 लाख रुपे का काम हम करते हैं और आज भाईयों वाजा करता हूं बेहनों भाईयों से खिलाडियों से कि जिस दिन भी वो चाब भी आपकी ताड़ा खोलेगी उसी तरज पर राजस्तान के खिलाडियों के लिए भी 6 करोड, 4 करोड, 2 करोड और 15 लाख की खिलों उतान के लिए हम योजना लाने का काम करेंगे खिलाडियों का रखवाला दुशें चुटाले जिन्दाबाद साथियों मेरा तो आगरे अपील बिंती आप से आज इतनी है कि उस लुटेरी कॉंग्रेस सरकार को जिस रे 5 साल राजस्तान को बरबाद और लूट खाने का काम किया क्या करते थे हवारे जैपूर के साथ ही बेठे है कि हम जैपूर में एक साल में 24 मंजली अस्पताल बना देंगे करोड़े रुपे की ठगी बारी गई और अब तक जैपूर के अंदर दो मंजली अस्पताल बनाने का काम नहीं थे साथियो राजिस्तान के अंदर कहाणी दिखाई जाती है कि राजिस्तान शिक्षा में बढ़ रहा है साथियो बढ़ नहीं रहा राजिस्तान तो इस शिक्षा के विपार में उजड़ रहा है हर चोथे पाचवे दिन अख़वार में अख़वार में न्यूज हम पढ़ते हैं कि कोटा के अंदर सुसाइड कर लिया मैं तो इहरान हो गया सीकर के अंदर साड़े तीन लाग छातर छातराए हैं साथियो मैं आपको ये विश्वास दिला देता हूं कि राजिस्तान के एजुकेशन सिस्टम के उत्थार के लिए भी हम स्पेशली जो आपकी कमिशनरेट है उनको एजुकेशन हब में विक्सित करने का आणेवाड़े भविश्य में काम करेंगे मेरी तो बिंती आगरे आपसे है कि इस युआओं के जोश को इकरतित करकर आगे बढ़ो और जहां बिजली की बात है ये तो सिर्व बाते बाते करने के अफसर रखते है आज रियाना में जमीन नहीं है खेती बाड़ी बहुत होती है क्योंकि नहरों का सिस्टम विक्षित किया गया साथियों राजस्तान में आने का मोका जब जब मिला चाहे वो अनुमान गड़ गंगानगर का इलाका हो नागोर बी का नेर का इलाका है आज इंदरा गांदी कनाल के माध्यम से कोई घंगर में से लेकर पाणी की विवस्ता बनाई जाती है आज र्याडा में ऐसा हमने विवस्ता बनाई है कि सिर्शाजिले से लेकर मेवाद तक मेंदर गड़ से लेकर यमनानगर तक कोई हमारा ऐसा इसा नहीं बता जो आज सिचाई उक्तना हो और ये वादा करता हूँ कि इस नहेर के सिस्टम को और बेतर बढ़ा कर कैसे विवस्ता बढ़ाई जाए राजस्तान में उसमेत गती के साथ हम काम गडाने का कारे करेंगे मैं तो अंत में इतना कहना चाहूंगा चलो जवानों आगे बढ़ो तोड़ो अब इस मोन को सत्ता तक पोचा दो किसान का मेरी कोम को तुशे चुटाले जिन्दापर तुशे चुटाले आगे बढ़ो साथियो आज मैं राजस्तान के हमारे जितने साथी मंद पर वेठे है हमारी दोनों महिला नेत्रियों से भी रीटा सिंग जी से परदिवा सिंग जी से ये मेर को लगता है किसी को विश्वास नी था कि डॉक्टर एजे सिंघ टोटाला जी की טीम राजस्तान में कितनी मजबूत है चौजणी देविलाल के विचार राजस्तान की जन्ता के साथ कितने मजबूती से जुडेंग, कितने मजबूत हुए मैं रामनिवास जी तो है एक साथी पुराड़े जनतादल के टाइम के इनने तो देखा है, चोधरी देविलाल जी आया करते थे हेलिकॉप्टर उतारा करते थे एक गाओं के छोरे के थबकी दे दी और पतातला दो महीने बाद विदायक बन गया मैं तो डॉक्टर जे सिंग चोटाला जी से भी आगरे करूँगा अपनी इस टीम को इसी तरह मजबूती के साथ आगे बढ़ाओ अपनी इस टीम को इसी मजबूती के साथ आगे बढ़ाओ और ये विश्वास रखड़ा मैंने हर वक्त कहा है पत्ची से तीस साथियों को हमत्यारी करायरे मेदान में उतारने की और उनकी ताकत को ही बढ़ेगा तो आप जैसा मेंती कारे करता बढ़ेगा आप जैसा मेंती साथी मेदान में उतर कर डॉक्टर एजैसिंग चोटाना जी की स्क्रीम को मजबूती देने का काम करेगा और आज हाथ उठाकर विश्वास दिला दो डॉक्टर साथ को दोने हाथ उठाकर विश्वास दिलाने का काम करें अगले दो महीने दिन रात एक करकर कारे करता मिदान में उतरेंगे जोस के साथ पार्टी संग्ठन को और इस चापी को घरगर तक पुचाड़े का काम करेंगे और ये मैं विश्वास के साथ कहता हूँ कि आप मैनत कर देओ ये मेरी गारेंटी मेरा वादा आपसे है कि आपकी मैनत को बेशफल नहीं होने देंगे आपकी मैनत से ही राजस्तान विधान सबा का ताड़ा खोलेगी डॉक्टर जे सिंग चोटाला की जन्नायक जन्ता पार्टी की चाबी आप सब का मैं अभार पकट करता हूँ खास तोर पर सारी राजस्तान की टीम का जिनने इतने जोस और उत्सा के साथ आज हमारा यहां स्वागत किया मैं सीला वियान जी की शिरिमती नेना चोटाला जी का खास तोर पर अभार पकट करूँगा कि उनकी महिला सक्ती ये महिला टीम जिस संख्या में राजस्तान की दरापर आई है आज की ये रेली रिकोर्ड तोर रेली इसले बढ़ पाई कि इस महिला सक्ती का आज बहुत बड़ा योगदान है एक पर जोर दरता लिया मेरी माताओं बहनों के लिए मैं तो साथियो अब आर पकट करूँगा एक-एक युवा का जो आज अपनी सक्ती को जोश को आज दर्शाने आया है और मैं पत्तरकार साथियों को अभी आभार पकट करते वे उनसे आगरे करूँगा साथियों बहुत से लोग कहते हैं कि युवाओं में होसला कम हो गया बहुत से लोग कहते हैं कि जन्ना एक जन्ता पार्टी का जोश कम हो गया मैं तो ये बोल सकता हूँ कि ये हमारी वानर सेना जो है वो इसी मजबूती के साथ और मजबूती के साथ आगे बढ़ेगी उच्छे चुडाला जिन्दापाद साथियों मैं तो इस वानर सेना के लिए हमारे यूआ साथियों चे लिए मेरे बाईों बेनों के लिए ये चार लाइनों के साथ आगरी बात कहना चाहूंगा अब राजिस्तान विधान सह्मा में जाएगा कमेरा फिर दिल्ली की तरफ बढ़ाएगा कदम कमेरा ताउग के सिपाईयों ने कर लिया फैसला मुश्किलों को होसले से हराएगा कमेरा